अब देखिए आज का जो हिंदू एडिटोरियल एनालिसिस है, इसमें दो एडिटोरियल दिए गए हैं। सबसे पहला जो है, जो नया टेलीकम्युनिकेशन बिल जो लोकसभा में अभी पास हुआ है, उसी के ऊपर जो है आज बातचीत किया गया है कि उसमें क्या प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, एंड uh, कौन कौन से जगह में जो है नए नए नियम लाए गए हैं in the new telecommunication bill. Second वाला जो है, जो साउथ इंडिया यानी कि मेनली फोकस किया गया है तमिलनाडु में। तमिलनाडु में ऑलरेडी अभी हम लोग को पता है कि एक दो हफ्ते पहले क्या हुआ था, साइक्लोन मिजोंग, उसके बाद जो है बहुत ही भारी बारिश हुआ है वहां पे, एंड उसके वजह से जो इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रॉब्लम हम लोग को देखने को मिला है, तो उसी के ऊपर कैसे काम करना चाहिए, तो उसके ऊपर जो है आज का सेकंड एडिटोरियल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट एडिटोरियल। स्टार्ट करेंगे वोकैब से। चलिए वोकैब में फर्स्ट वर्ड क्या है, कॉन्सोलिडेटिंग। कॉन्सोलिडेटिंग क्या है, वर्ब। कॉन्सोलिडेट करने का मतलब क्या है, एक साथ जोड़ना, जोड़ के जो है कोई एक स्ट्रॉन्ग बॉडी तैयार करना, उसे जो है कॉन्सोलिडेट कहा जाता है। Combine a number of things into a single more effective और कोहरेंट होल, ठीक है। मान लो बहुत कुछ चीज एक साथ एकजुट होके अगर कोई एक नया बॉडी फॉर्म हो रहा है, ठीक है, जो कि बहुत स्ट्रांग है, उसे हम लोग कहेंगे कॉन्सोलिडेट करना। देन स्टैट्यूट, स्टैट्यूट क्या है, नाउन है। स्टैट्यूट क्या है कि कोई भी मान लो एक रिटर्न लॉ अगर कोई लेजिस्लेटिव बॉडी अगर पास करवाता है, देन उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्टैट्यूट, ठीक है। Written law pass by a legislative body. Then non compliance, ये क्या है, नाउन है। नॉन कंप्लायंस, नॉन कंप्लायंस का मतलब क्या है कि नियमों का पालन न करना, ठीक है, उसे जो है नॉन कंप्लायंस कहा जाता है। The fact of failing और refusing to obey a rule, अगर कोई अगर रूल को अगर ओबे नहीं कर रहा उसे हम लोग क्या कहेंगे, नॉन कंप्लायंस। देन आ जाते हैं टाउटेड। टाउटेड क्या है, वर्ब है। टाउटेड, टाउटेड का मतलब क्या है, प्रेज करना। ये हम लोगों ने किया था बीच में, ठीक है। टाउटेड, टाउटेड हम लोगों ने किया था, आई थिंक छत्तीसगढ़ का जो सीएम जब नियुक्त किया गया था उस समय हम लोगों ने किया था वहां पे टाउटेड। टाउटेड का मतलब क्या है, प्रेज करना। तो टू एडवर्टाइज, टॉक अबाउट और प्रेज समथिंग और समवन रिपीटेडली, यहाँ पे जो है टू आएगा, यहाँ पे टू एडवर्टाइज, ठीक है। देन ऑन द मार्जिन्स, ये क्या है, फ्रेज है। On the margin, on the margin मतलब क्या, मान लीजिए एक particular section of the people जो मान लीजिए जो सुविधाएं हैं उससे परे हैं, वो उन लोगों को नहीं मिल रहा है, देन उसे हम लोग कहेंगे on the margin. A person on the margin of a situation और ग्रुप हैज वेरी लिटिल पावर, उसके पास जो है बहुत ही कम पावर रहता है, उसके साथ साथ उसका इंपॉर्टेंस भी बहुत कम रहता है और इन्फ्लुएंस, उन लोगों का इन्फ्लुएंस भी नहीं होता है। जैसे marginalise section of the people हम लोग कहते हैं ना, तो उसे जो है हम लोग कह सकते हैं ऑन द मार्जिन्स। चलिए नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं। एम्बिट, एम्बिट का मतलब क्या है? एम्बिट जो है नाउन है, एम्बिट का मतलब क्या है? दायरे में, दायरे में, ठीक है। सो एम्बिट का मतलब क्या है? द स्कोप, एक्सटेंट और बाउंड्स ऑफ समथिंग, किसी चीज के दायरे में रहना, उसे हम लोग कहते हैं एम्बिट। देन स्नूपिंग, स्नूपिंग जो है नाउन है। स्नूपिंग का मतलब क्या है? मान लीजिए किसी का पर्सनल कोई मैटर में कोई अगर दखल दे रहा है, देन उसको हम लोग कहेंगे क्या? Snooping. So the action of furtively trying to find out something, specially information, अगर इंफॉर्मेशन अगर निकाला जा रहा है अबाउट समवन्स प्राइवेट अफेयर्स, तो किसी का प्राइवेट लाइफ से अगर मान लीजिए कोई अगर इंफॉर्मेशन निकाला जा रहा है, उसे हम लोग क्या कहेंगे? स्नूपिंग कहेंगे। देन कंटेंशियस, कंटेंशियस क्या है? एडजेक्टिव है। कंटेंशियस, कंटेंशियस का मतलब क्या है? कॉजिंग और likely to cause an argument, controversial. अगर मान लीजिए किसी बात के ऊपर आर्गुमेंट अगर हो रहा है, ठीक है, अगर वो कंट्रोवर्शियल चीज है, देन उसे हम लोग क्या कहेंगे? कंटेंशियस कहेंगे। देन स्क्रप्यूलसली, ये क्या है? एडवर्ब है। स्क्रप्यूलसली का मतलब क्या है? In a very careful and thorough way. अगर मान लीजिए कोई अगर केयरफुल वे में कोई काम अगर हो रहा है, देन हम लोग कहेंगे स्क्रप्यूलसली। अगर वो नहीं हो रहा है, देन हम लोग क्या कहेंगे? अनस्क्रप्यूलसली, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट एडिटोरियल। क्या कहा जा रहा है? Incoming call on the introduction of the telecommunication bill 2023। तो किसके ऊपर बातचीत किया जा रहा है? टेलीकम्युनिकेशन बिल जो अभी पास हुआ है लोकसभा में, उसी के ऊपर बातचीत किया जा रहा है। तो टेलीकम्युनिकेशन बिल अभी कहां पे पास हुआ है? लोकसभा में पास हुआ है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद ये जाएगा राज्यसभा में, ठीक है, उसके बाद ये जाएगा राज्यसभा में, फिर वहां से जो है प्रेसिडेंट का सिग्नेचर के बाद ये बन जाएगा लॉ, ठीक है। So regulation of internet world must address privacy concern. तो ये बोला जा रहा है कि एक किसके ऊपर ध्यान देना चाहिए? जो प्राइवेसी है, लोगों का प्राइवेसी का रेगुलेशन है वो और सिंप्लीफाइड वे में जो है यहाँ पे पेश करना चाहिए, यही जो है यहाँ पे कहा गया है ऑथर के द्वारा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The introduction of telecommunication bill 2023, the introduction of telecommunication bill 2023 inches closer to achieving the union government's long standing aim. तो बोला जा रहा है कि अभी जो है कुछ ही दूरी में है। इंचेस क्लोजर का मतलब क्या है? कुछ ही दूरी में है, क्योंकि अभी मैंने कहा था कि ये जो है अभी लोकसभा में पास हुआ है, फिर राज्यसभा, देन प्रेसिडेंट का सिग्नेचर के बाद ये जो है लॉ बन जाएगा ये। तो वही अभी जो है ये इंचेस क्लोजर है to achieving the union government's long standing aim of consolidating the law for wireless network and internet service provider. कि ये जो लॉ है, मान लीजिए कोई मान लो आपको नेट प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, या फिर जो टेलीकॉम जो ऑपरेटर्स हैं, एयरटेल हो गया, जियो हो गया, वोडाफोन हो गया, तो हर चीज के ऊपर जो है गवर्नमेंट का यहाँ पे कंट्रोल रहेगा एंड उसको जो है एक ही लॉ के अंडर में जो है लाया जाएगा एंड उसे कहा जा रहा है टेलीकम्युनिकेशन लॉ, ठीक है। With a 46 पेज स्टैट्यूट। तो बोला जा रहा है कि जो लॉ जो पास किया गया है, ठीक है, ये जो बिल जो पास किया गया है वो क्या है, 46 पेज का एक स्टैट्यूट है that leaves existing regulatory structure largely intact. तो ये बोला जा रहा है कि जो रेगुलेटरी स्ट्रक्चर है वो क्या है, वो सही जैसे था वैसे ही जो है इंटैक्ट यहाँ पे है, उसके साथ कोई भी छेड़खानी नहीं हुआ है। While simplifying bureaucratic procedures, bureaucratic procedures का मतलब क्या है, जो मान लीजिए नियम कानून है, ठीक है, उसको जो है और जो है सिंप्लीफाई किया गया है, such as applying for licenses. मान लीजिए जो इंटरनेट प्रोवाइडर्स हैं उनका लाइसेंस मिलने में बड़ा दिक्कत होता था, बट वो प्रोसेस को जो है यहाँ पे सिंप्लीफाई किया गया है। And permits for telecom operators, और ये भी बोला जा रहा है कि जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं उनको परमिट मिलने में भी जो है प्रॉब्लम्स हुआ करता था, जो नियम है वो प्रॉब्लमेटिक था, बट उसके ऊपर जो है यहाँ पे काम किया गया है, उस चीज को जो है यहाँ पे और इजी किया गया है। Licensing processes are set to be digitize, तो बोला जा रहा है कि जो लाइसेंसिंग प्रोसेसेस हैं वो क्या है, डिजिटली अभी होगा, उसके लिए कोई भी पेपर वर्क नहीं रहेगा। And telecom operators will have a new way of dealing with non compliance with their licence terms. अब ये बोला जा रहा है कि मान लीजिए कोई अगर टेलीकॉम ऑपरेटर्स का अगर नियम पालन नहीं कर रहा है, देन उसके लिए जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं उसके पास जो है अभी एक नया नियम रहेगा उसके ऊपर जो है एक्शन लेने का, while also having access to district and state level authorities for permission. Access किसके पास रहेगा, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल अथॉरिटीज हैं और जो स्टेट लेवल अथॉरिटीज हैं उसके पास ये एक्सेस रहेगा किसके लिए, परमिशंस के लिए। And dispute resolution when setting up their equipment and optical fiber networks. तो ये बोला जा रहा है कि जब वो लोग मान लीजिए अपना इक्विपमेंट सेटअप करेगा या फिर जो ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क जब सेटअप करेगा तो उसके लिए एक्सेस किसके पास रहेगा, जो डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज एंड जो स्टेट अथॉरिटीज दोनों के पास एक्सेस रहेगा जब वो लोग ये अपना इक्विपमेंट सेटअप करेगा on public and private properties. The bill also lets the satellite internet industry, तो बोला जा रहा है कि इसमें जो है जो satellite internet industry, satellite internet industry यानी कि एक ही सैटेलाइट से हर एक को जो है वहां पे क्या है इंटरनेट मिलेगा। तो ये जो है जो रूरल एरियाज है उसके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा कि जो गरीब लोग हैं उन लोगों को जो है इंटरनेट एक्सेस बहुत ही कम प्राइस में जो है सरकार के तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। तो the bill also lets the satellite internet industry that is long touted, जिसको जो है बहुत पहले से उसके बारे में बहुत कुछ कहा गया है। टाउटेड का मतलब क्या है, किसी चीज के ऊपर मान लीजिए बहुत अगर कहा जाए, अगर प्रेज किया जाए, उसे हम लोग टाउटेड कहते हैं। तो ये सैटेलाइट इंटरनेट इंडस्ट्री के ऊपर जो है बहुत बातें पहले हो चुका है as a way for at least some remote areas to get net connectivity. तो बोला जा रहा है कि कुछ ऐसे जो रिमोट एरियाज हैं वहां पे नेट कनेक्टिविटी मिले, breathe a sigh of relief. तो बोला जा रहा है कि वहां पे हम लोगों को जो है थोड़ा सा, आ, जो है यहाँ पे रिलीफ देखने को मिल रहा है। As there is clarity that it will not, uh, need to bid for spectrum. तो बोला जा रहा है कि जो मान लीजिए जैसे 5G स्पेक्ट्रम है, 4G स्पेक्ट्रम है, उसके लिए मान लीजिए जो कंपनीज हैं वो लोग क्या है, बिडिंग करते हैं। तो ये बिडिंग करने का कोई भी जरूरत नहीं है। तो यही बोला जा रहा है कि इसमें इस बात पे जो है क्लैरिटी है कि इसमें जो है कोई भी स्पेक्ट्रम के लिए बिडिंग का कोई जरूरत नहीं है। Thus putting India on similar footing with other countries, ताकि जो बाकी जो देश है उसके जगह उस मतलब उसके रेस्पेक्ट में इंडिया भी जो है अभी उसी लेवल पे आ जाएगा। देन क्या बोला जा रहा है कि the bill has been welcomed by industry bodies for streamlining their regulatory landscape and promoting their ease of doing business. तो बोला जा रहा है कि यही जो बिल है इसको जो है इंडस्ट्रियलिस्ट ने वेलकम किया है कि इससे जो है उन लोगों का जो बिजनेस करने का जो तरीका है एंड उन लोगों का जो प्रोडक्ट्स है उसको प्रमोट करने का जो तरीका है ये और जो है और इजी हो जाएगा। And could possibly give the much needed regulatory stability and enabling environment for the next phase of telecom expansion. और ये बोला जा रहा है कि इससे क्या है, जो मच नीडेड जो रेगुलेटरी स्टेबिलिटी है वो भी प्रोवाइड करेगा ये, and enabling environment for the next phase of telecom expansion. की मान लीजिए हम लोग कंट्री में जो टेलीकॉम एक्सपेंशन किया जाएगा, हर लोगों के पास जो है इंटरनेट एंड मोबाइल कनेक्टिविटी पहुंचाया जाएगा, तो ये एक्सपांड करने में भी ये मदद करेगा। Then over half of India's population is on the margin. तो बोला जा रहा है कि हाफ ऑफ इंडियन पॉपुलेशन जो है वो क्या है, उन लोगों के पास ये कनेक्शन नहीं है उतना, ठीक है, वो लोग जो है परे हैं ये सब सुविधाओं से। Is on the margin of the connected world and the bill could help. और ये बोला जा रहा है कि और ये जो बिल है इसको जो है हेल्प करेगा। बट इश्यूज परसिस्ट, बट ये बोला जा रहा है कि बट जो इशू है वो क्या है, परसिस्ट कर रहा है। The expansive definition of telecom brings in its ambit a range of services. तो बोला जा रहा है कि जो एक्सपांसिव डेफिनेशन ऑफ टेलीकॉम है वो अपने दायरे में, एम्बिट का मतलब क्या है, वो अपने दायरे में क्या ला रहा है, a range of services and state authority over them raises concerns of privacy and surveillance. और ये जो स्टेट, जो स्टेट अथॉरिटी है वो क्या है, वो कुछ कंसर्न्स रेज कर रहे हैं किसके ऊपर, प्राइवेसी और सर्विलेंस का। अब देखो अगर हर चीज के ऊपर अगर सरकार का अगर नजर रहेगा, ठीक है, तो देन क्या है, लोगों का जो प्राइवेसी है उसका हनन होगा। मान लीजिए मैं अगर किसी को अगर मैसेज भेज रहा हूं, वो भी अगर सरकार को अगर पता है, वो अगर उसको इंटरसेप्ट कर सकता है, देन अल्टीमेटली जो है ये प्राइवेसी का हनन यहाँ पे हो रहा है। These concerns are not merely academic considering past allegations of state sponsored snooping. तो बोला जा रहा है कि ये जो कंसर्न्स हैं ऐसा नहीं कि ये थियोरेटिकल है। एकेडमिक का मतलब क्या है, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ऐसा नहीं कि ये थियोरेटिकल है, ये जो है प्रैक्टिकल है, यानी कि इसके एविडेंसेस हम लोगों को मिले हैं considering past allegations of the state sponsored snooping. The bill tries to deal with spamming concerns. तो बोला जा रहा है कि ये जो बिल है ये किसके साथ डील करेगा? स्पैमिंग कंसर्न्स के साथ, कि स्पैम जो है ना हो, क्योंकि देखिए हम लोगों का मोबाइल में जो है स्पैम्स बहुत आते हैं कि आप ये लोन ले लीजिए, आपके लिए क्रेडिट कार्ड आपको मिल गया है, आप इसको एक्सेप्ट करने के लिए इस लिंक पे आप ज्वाइन हो जाइए, आपका बैंक अकाउंट में इतना पैसा आने वाला है। तो ये सब क्या है? स्पैम्स है, ठीक है। तो ये स्पैम्स से जो है ये डील करेगा ये नया bill, but its proposed solution require additional compromises to privacy. But इसका जो सोल्यूशन है ये अल्टीमेटली जो है इससे प्राइवेसी का हनन होगा, प्राइवेसी लोगों का जो है छीन लिया जाएगा। The issues of surveillance reform and internet shutdowns have massive implication. तो बोला जा रहा है कि ये जो इश्यूज हैं of surveillance reform and internet shutdowns, इसका जो है मैसिव इंप्लीकेशन, मैसिव रिजल्ट हम लोगों को देखने को मिलेगा and must not be avoided, and इसको जो है अवॉइड नहीं किया जाना चाहिए just because they are contentious. ऐसा नहीं कि ये कॉम्प्लेक्स है, ये कंट्रोवर्शियल है, इसीलिए कॉन्टेंशियस का मतलब क्या है? कंट्रोवर्शियल। ऐसा नहीं कि ये कंट्रोवर्शियल है इसीलिए जो है हम लोग इसको इग्नोर कर देंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। The government must address these concerns with an open mind. तो बोला जा रहा है कि गवर्नमेंट जो है इसको ओपन माइंड से ये कंसर्न्स को जो है गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, considering the vast powers that the text of the bill grants it. तो बोला जा रहा है कि गवर्नमेंट के पास जो है पूरा पावर है कि वो हर चीज के ऊपर जो है गवर्नमेंट का एक्सेस रहेगा। तो ये जो प्राइवेसी कंसर्न है इसके ऊपर जो है गवर्नमेंट को जो है पूरा ध्यान देना चाहिए ताकि लोगों का प्राइवेसी का हनन ना हो यहाँ पे। When the last draft was publicly floated, तो बोला जा रहा है कि जो ड्राफ्ट बिल है, ठीक है, वो जब पब्लिकली जब लाया गया था, जब पब्लिकली लाया गया था for consultation, responses from industry bodies, तो जो इंडस्ट्री बॉडीज की तरफ से जो रिस्पॉन्सेस थे and the public were withheld from scrutiny. तो ये बोला जा रहा है कि उन लोगों को जो है स्क्रूटिनी से उन लोगों को रोक लिया गया था। To further reassure the public of its clean motives, तो बोला जा रहा है कि जो पब्लिक है उसको फिर से रीअश्योर करना कि असल में ये बिल के पीछे जो है क्लीन मोटिव है। The government must scrupulously conduct rule making with absolute transparency and consultation. तो बोला जा रहा है कि गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, ध्यान से जो है किसके ऊपर काम करना चाहिए, रूल मेकिंग के ऊपर काम करना चाहिए with absolute transparency and consultation. This is especially important as many of the acts provision needs subordinate legislation. तो बोला जा रहा है कि ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेनी ऑफ द एक्ट जो प्रोविजन है उसको क्या चाहिए, एक सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन चाहिए notified by the department of telecommunication. जो क्या है, जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन द्वारा जो यहाँ पे नोटिफाई किया जाएगा before they come into force, कि उसको आ, अगर मान लीजिए ये जो बिल है ये जब तक ये आ जाएगा लॉ के तौर पे जब आ जाएगा उसके पहले जो है इसके ऊपर काम करना चाहिए।
Next, the telecommunication landscape has evolved dramatically since the Telegraph Act was first passed in the 19th century. तो बोला जा रहा है कि जब टेलीग्राफ एक्ट आया था इन द 19th century, कब आया था? 1885 में आया था, ठीक है, 1885 में आया था जो टेलीग्राफ एक्ट है। उसके बाद जो है जो टेल, जो टेलीकम्युनिकेशन लैंडस्केप है वो जो है ड्रामेटिकली चेंज हुआ है and regulation and law making of the internet world need to comprehensively address all the issues that have come with its digital explosion. और ये बोला जा रहा है कि ये जो नया जो लॉ बनाया जा रहा है इंटरनेट वर्ल्ड का, इसके ये किसके ऊपर ध्यान रखना चाहिए कि मान लीजिए जो भी इश्यूज आ रहा है ये डिजिटल एक्सप्लोजन के लिए, उसके ऊपर जो है गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए। जैसे जो प्राइवेसी है एंड जो ईज है लोगों का इसे इस्तेमाल करने का, उसके ऊपर जो है गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए। यही जो है कहा गया है आज का फर्स्ट एडिटोरियल में। चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड एडिटोरियल। सेकंड एडिटोरियल का वोकैब देख लेते हैं। ये क्लाइमेट रिलेटेड है, तो सबसे पहला स्टार्ट होता है टर्ब्यूलेंस। टर्ब्यूलेंस क्या है? नाउन है। ये क्या है? मान लीजिए अगर कहीं पे अगर हम लोगों को भारी जो है बारिश देखने को मिल रहा है या फिर साइक्लोन देखने को मिल रहा है, तो हम लोग बोलते हैं ना टर्ब्यूलेंट वेदर, यानी कि इंस्टेबल। तो एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी, उसे हम लोग कहते हैं turbulence. Then then cohesion. Cohesion क्या है? नाउन है। कोहेशन का मतलब क्या है? मान लीजिए एक साथ जुड़ जाना, एक साथ जुड़ जाना, उसे हम लोग कहते हैं कोहेशन। Then battered. बैटर्ड क्या है? एडजेक्टिव है। बैटर्ड का मतलब क्या है? मान लीजिए कोई अगर किसी को पीट रहा है हाथों से, उसे हम लोग क्या कहेंगे? बैटर्ड कहेंगे। So battered is adjective. So injured by repeated blows और पनिशमेंट। देन आ जाते हैं नेक्स्ट वर्ड फ्रीक। फ्रीक का मतलब क्या है? कोई भी चीज मान लीजिए वो अबनॉर्मल हो। सो फ्रीक जो है एक नाउन है, a very unusual and unexpected event और सिचुएशन, उसे हम लोग कहेंगे फ्रीक। देन आ जाते हैं take a beating. Take a beating क्या है? फ्रेज है। टेक अ बीटिंग क्या है? फ्रेज है। इसका मतलब क्या है? बहुत ही मान लीजिए कहीं पे अगर डैमेज हुआ हो, कहीं पे अगर आ, बहुत ही आ, ये हुआ हो, डैमेज या फिर डिस्ट्रक्शन हुआ हो, उसे हम लोग कहेंगे take a beating. Then intriguingly, कि ये क्या है? एडवर्ब है। इंट्रिगिंगली ये क्या है? In a manner that arouses one's curiosity और इंटरेस्ट या फिर फैसिनेटिंगली। मान लीजिए कोई अगर मिनिस्टर आए, कोई अगर बात कह रहा है जिसमें क्या है लोगों का इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, देन हम लोग कहेंगे जो मिनिस्टर ने जो बात किया वो जो है इंट्रिगिंगली किया है, ताकि लोगों का इंटरेस्ट जो है वो बढ़ जाए। देन एनॉर्मिटी। एनॉर्मिटी जो है नाउन है। एनॉर्मिटी का मतलब क्या है? मान लीजिए बहुत ही बड़े पैमाने में, उसे हम लोग कहेंगे एनॉर्मिटी, द ग्रेट और एक्सट्रीम स्केल, सीरियसनेस और extent of something perceived as bad और मोरली रॉन्ग। मान लीजिए ऐसा कोई चीज जिसे अगर मान लीजिए अगर हम लोग को ऐसा लगे कि वो खराब है बट वो बड़े पैमाने पे है, उसे हम लोग कहेंगे एनॉर्मिटी।
Then proactive, proactive क्या है? एडजेक्टिव है। प्रोएक्टिव का मतलब क्या है? मान लीजिए कोई चीज अगर हो गया है, ऐसा नहीं कि उसके बाद रिएक्ट करना है, उसके पहले ही मान लीजिए उस सिचुएशन के ऊपर अगर कंट्रोल है, देन उसे हम लोग कहेंगे प्रोएक्टिव। सो क्रिएटिंग और controlling a situation rather than just responding to it after it has happened. तो बोला जा रहा है कि पहले से ही उसके ऊपर जो है काम करना, ऐसा नहीं कि काम हो गया है या फिर जो प्रॉब्लम हो गया है उसके बाद उसके ऊपर काम करना, देन उसे हम लोग कहेंगे प्रोएक्टिव। ठीक है, आ जाते हैं सेकेंड एडिटोरियल में। क्या बोला जा रहा है कि टर्बुलेंस इन साउथ, कि साउथ में जो है टर्बुलेंस यानी कि एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी देखने को मिल रहा है on the heavy rain in the southern Tamil Nadu, की जो सदर्न तमिलनाडु है वहां पे हेवी रेन देखने को मिला है। दो तीन हफ्ते पहले जो है, दो हफ्ते पहले हम लोगों को ये देखने को मिला कि जो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ तमिलनाडु है वहां पे साइक्लोन मिजोंग आया था। ठीक है, वेदर फोरकास्टिंग एंड प्रिपेयर्डनेस, तो किसके ऊपर बातचीत किया जा रहा है? जो वेदर फोरकास्टिंग है कि सही से जो है वेदर फोरकास्ट मिला भी नहीं है। ये कहा गया था कि हाँ बारिश होगा, बट कहां पे बारिश होगा उसके ऊपर जो है स्पेसिफिकली कोई भी बातचीत नहीं किया गया है। एंड किसके ऊपर बातचीत किया गया? प्रिपेयर्डनेस, की सरकार जो है उसके ऊपर जो है प्रिपेयर्ड नहीं था कि मान लीजिए कहीं पे अगर आपदा आ रहा है, सरकार का कोई भी प्रिपरेशन नहीं है उसके ऊपर, उसी के ऊपर बातचीत किया गया है। So India must ensure better cohesion among agencies during disaster. तो बोला जा रहा है कि इंडिया में क्या होना चाहिए कि जो एजेंसीज हैं उसके बीच में जो है आ, उसके बीच में जो है सही से बातचीत होना चाहिए ताकि ये जो प्रॉब्लम्स हैं उसको जो है सही से टैकल कर पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेकंड एडिटोरियल। क्या बोला जा रहा है कि December has been a month of turbulence for Tamil Nadu. तो, तो ये बोला जा रहा है कि दिसंबर महीना जो है तमिलनाडु के लिए एक मंथ है जहां पे हम लोगों को एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी देखने को मिला है। Just when the northern parts of the state, तो बोला जा रहा है कि ऑलरेडी क्या हमें देखने को मिला था कि जो northern part of the state यानी कि नॉर्दर्न पार्ट ऑफ तमिलनाडु में Chennai and neighbouring districts were recovering from cyclone Michaung. तो बोला जा रहा है कि जब ये northern part of the state यानी कि नॉर्दर्न पार्ट ऑफ तमिलनाडु जब साइक्लोन मिजोंग जो है उससे जब वो उभर के आ रहे थे, उसके जो डिस्ट्रक्शन है that cross the coast two weeks ago, दो हफ्ते पहले जो आ, आया था, ठीक है, नॉर्दर्न तमिलनाडु में, the southern parts specially Thoothukudi, Tirunelveli, Tenkasi and Kanyakumari district. तो बोला जा रहा है कि जब नॉर्दर्न पार्ट जब अपने आप को संभाल रहे थे उसी समय सदर्न पार्ट्स जैसे थूथुकुडी में, तिरुनेलवेली में, तेनकाशी एंड कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट में क्या देखने को मिला? वेर बैटर्ड, बैटर्ड मतलब क्या है? पीटना किसी को, ठीक है, were battered by extremely heavy rainfall over Sunday to early Monday. तो बोला जा रहा है कि संडे से लेकर अर्ली मंडे तक जो है बहुत भारी बारिश वहां पे देखने को मिला है। Attributed to upper air circulation, 39 places registered extremely heavy rainfall. तो ये बोला जा रहा है कि उनतालीस जगह में हम लोग को एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल देखने को मिला है। That is rain above 21 centimetre in 24 hours. तो बोला जा रहा है कि ये 39 एरियाज में हम लोगों को जो है एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल देखने को मिला है। और ये एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल होता क्या है कि जो रेन है if it is above 21 centimetre in 24 hours then उसे हम लोग कहते हैं extremely heavy rainfall. Kayalpattinam in Thoothukudi recorded a whopping 95 centimetre while eight other places recorded over 50 centimetre rainfall. तो बोला जा रहा है कि थूथुकुडी में जो कायलपट्टिनम है वहां पे हम लोगों को कितना बारिश देखने को मिला है, ऑफ 95 सेंटीमीटर, इतना जो है बारिश वहां पे हुआ है। एंड जो बाकी जो आठ जगह है वहां पे हम लोगों को कितना देखने को मिला है, over 50 centimetre rainfall in the same period. The entire weather activity was considered a freak occurrence in the ongoing north east monsoon. तो बोला जा रहा है कि ये क्या है, ये एबनॉर्मेलिटी है, इतना बारिश होने का कोई मतलब था नहीं, या फिर नॉर्मल कंडीशंस में इतना बारिश होता नहीं है, बट ये क्या है, ये एक एबनॉर्मेलिटी है। Nearly 4 million people have been very badly affected. तो बोला जा रहा है कि जो 4 मिलियन जो लोग हैं वो क्या है, बहुत ही जो है अफेक्ट हुआ है, बहुत ज्यादा अफेक्ट हुआ है, as pointed out by Tamil Nadu chief minister M K Stalin. तो ये किसने कहा है, तमिलनाडु का जो सीएम है, जो चीफ मिनिस्टर है एम के स्टालिन है, उन्होंने कहा है in his letter to the defence minister. कि जब उन्होंने लेटर लिखा डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह को, तब उन्होंने लिखा है कि ऑलमोस्ट जो है 4 मिलियन लोग जो है वो अफेक्ट हुए हैं। द, द तमीरा भरानी रिवर, तो ये बोला जा रहा है कि एक नदी है, नाम क्या है, Thamirabarani river, even saw a flow of 1.5 lakh cubic feet per second, जिसे हम लोग क्यूसेक कहते हैं, इतना जो है पानी का लेवल हम लोग को वहां पे देखने को मिला। अनदर रेयरिटी, तो बोला जा रहा है कि ये नॉर्मल कंडीशंस में कभी देखने को नहीं मिला, बट अभी इस समय जो है ये देखने को मिला कि इसके पानी का लेवल भी बहुत बढ़ गया है। Even though the exact data on human loss has not yet been ascertained, कि कितने लोगों का जान गया है उसके बारे में हम लोगों को अभी तक जो है कोई भी सर्टेन कोई भी डेटा हम लोगों के सामने नहीं है। The tally will be on the lower side. तो बोला जा रहा है कि जो अगर, अगर होगा भी तो उस, उसमें जो है ज्यादा जो है, आ, लोगों का जान जो है नहीं जाएगा यहाँ पे। A train with about 800 passengers, वहां पे देखो एक ट्रेन भी फंस गया था, एक ट्रेन था with about 800 passengers from Tiruchendur to Chennai, तो एक ट्रेन जा रहा था, was stopped at the Srivaikuntam station, वो जो है श्रीवाईकुंठम स्टेशन में वो रुक गया था क्योंकि आगे जो है वो जा नहीं सकते थे, इतना पानी जम गया था। Going by initial reports, the infrastructure that is roads, rail lines, canals, tanks and electric poles and many houses has taken a beating. तो बोला जा रहा है कि अगर इनिशियल रिपोर्ट्स के बारे में अगर बात करें तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे मान लीजिए रोड हो गया, रेल लाइन हो गया, कैनाल, टैंक, इलेक्ट्रिक पोल या फिर बहुत सारे घरों में जो है हम लोगों को ये प्रॉब्लम देखने को मिला है इस बारिश के वजह से। While a number of ministers and senior officers are supervising relief operation, तो बोला जा रहा है कि बहुत सारे जो मिनिस्टर्स हैं और जो सीनियर ऑफिसर्स हैं वो जो है ये रिलीफ ऑपरेशंस को सुपरवाइज कर रहे हैं। The governor R N Ravi quite intriguingly, तो देखो सीएम, सॉरी तमिलनाडु का जो गवर्नर है वो कौन है, आर एन रवि है। सीएम का नाम हम लोगों ने देखा है एम के स्टालिन है। क्वाइट इंट्रिगिंगली यानी कि आ, लोग जो है उसके बात सुने, ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंगली उन्होंने कहा, quite intriguingly convened a meeting of the heads of the departments of the central government to discuss the operation. तो उन्होंने क्या है सेंट्रल गवर्नमेंट के जो डिपार्टमेंट्स के जो ऑफिसर्स हैं उनको बुलाए एंड उसके ऊपर जो है बातचीत किया यहाँ पे। नेक्स्ट पैरा में क्या बोला जा रहा है कि the event again raises question, ये जो इवेंट है फिर से जो है क्वेश्चन रेज कर रहा है about weather forecasting and preparedness. अब ये जो हुआ है ये किसके ऊपर क्वेश्चन उठा रहा है कि जो वेदर फोरकास्टिंग है पहले से नहीं बताया गया है कि इतना बारिश होगा। अगर मान लीजिए अगर इतना बारिश अगर पहले से अगर बता देता देन लोग भी प्रिपेयर्ड रहते, लोग बाहर नहीं निकलते। तो इसी वजह से यहाँ पे देखो हम लोगों ने ऑलरेडी देखा कि 800 पैसेंजर्स जो है ट्रेन में फंस गए थे। ये सब प्रॉब्लम जो है वहां पे देखने को नहीं मिलता। ऊपर से क्या है कि जो सरकार के तरफ से जो स्टेट गवर्नमेंट है उसके तरफ से जो इंफ्रास्ट्रक्चरल जो यहाँ पे प्रिपेयर्डनेस है वो भी हम लोगों को देखने को नहीं मिला। As the enormity of the rainfall caught the state by surprise, तो बोला जा रहा है कि जो enormity of the rainfall means जो बड़े पैमाने में जो एडवर्स इफेक्ट हम लोगों को देखने को मिला। एनॉर्मिटी का मतलब क्या है, बड़े पैमाने पे, in a large scale, but ऐसा कोई चीज जो मान लीजिए अगर कुछ खराब अगर संदेश लेकर आ रहा हो। So as the enormity of the rainfall caught the state by surprise, questions have been asked why the meteorological department did not, क्यों जो मेट्रोलॉजिकल जो डिपार्टमेंट है did not give any indication of its scale and coverage, कि क्यों जो मेट्रोलॉजिकल जो डिपार्टमेंट है क्यों कितने स्केल पे जो है बारिश होगा और कहां कहां जो है ये बारिश होगा उसके बारे में क्यों नहीं बताया, इसके ऊपर जो है अभी जो है क्वेश्चंस आ रहे हैं। But the department's line of defence is its warnings, तो बोला जा रहा है कि जो डिपार्टमेंट जो है उनका ये कहना है कि हम लोगों ने वार्निंग तो दे दिया सिंस दिसंबर 14, कि हम लोगों ने दिसंबर 14 से वार्निंग तो दे दिया था of very heavy to extremely heavy rain for three days, but उन्होंने ये नहीं कहा कि कितने स्केल पे जो है ये बारिश होगा एंड कहां कहां पे बारिश होगा। Besides the country's weather forecasting system has not progressed to the extent, तो बोला जा रहा है कि हम लोग कंट्री का जो वेदर फोरकास्टिंग का जो सिस्टम है वो जो है उतना प्रोग्रेस नहीं हुआ है। अब देखो ये जो वेदर फोरकास्टिंग होता है ना, ये किससे होता है, ये जो है सुपर कंप्यूटर से होता है।
ये जो है ये सुपर कंप्यूटर से होता है, ठीक है। हम लोग का कंट्री में सुपर कंप्यूटर्स हैं, उससे जो हम लोग वेदर फोरकास्टिंग करते हैं। To the extent that exact amounts of rainfall with their precise location can be predicted. तो बोला जा रहा है कि हम लोगों का जो वेदर फोरकास्टिंग जो सिस्टम है वो इतना जो है टेक्नोलॉजिकली एडवांस नहीं है कि वो ये बता दे कि कहाँ पे जो है ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिलेगा, कहाँ पे ये बारिश होगा, प्रिसाइज लोकेशन ये नहीं बता सकता, एंड कितना रेनफॉल होगा वो भी नहीं बता सकता यहाँ पे। While this is understandable, the scientific community should work towards precise forecasting. तो बोला जा रहा है कि ये हम लोग समझ सकते हैं, तो अभी क्या करना है कि जो साइंटिफिक कम्युनिटी है उसको क्या करना है कि इसके ऊपर काम करना चाहिए, एक साथ मिलके जो है इसके ऊपर काम करना चाहिए। जो वेदर फोरकास्टिंग है उसको और जो है स्टेबल एंड और प्रिसाइज इसको बनाना चाहिए। More importantly, there is scope for closer coordination between every department and agency. तो बोला जा रहा है कि मोर इंपॉर्टेंटली अभी भी बहुत स्कोप है कि ये क्लोजर कोऑर्डिनेशन देखने को मिले, किसके बीच में, हर एक डिपार्टमेंट और एजेंसी के बीच में ये क्लोजर कोऑर्डिनेशन देखने को मिले, सर्विंग द पीपल, जो क्या है, जो पीपल को सर्व कर रहा हो। For instance, a better working relationship between the meteorology department and the railways would have ensured that the Tiruchendur train did not run. अगर मान लीजिए यहाँ पे जो अभी बोला जा रहा है ना कि जो हर एक डिपार्टमेंट और एजेंसी सर्विस के बीच में जो है बातचीत होना चाहिए, उस चीज के ऊपर जो है काम करना चाहिए, तो यहाँ पे ऑथर एग्जांपल के तौर पे ये बोल रहा है कि अगर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट और रेलवे डिपार्टमेंट के बीच में अगर बातचीत होता तो ये जो 800 लोग जो फंस गए थे ट्रेन में, ठीक है, तो ये प्रॉब्लम जो है देखने को नहीं मिलता। तो वही बोला जा रहा है कि Uh, between the meteorology department and the railways would have ensured that the Tiruchendur train did not run. तो ये इंश्योर कर सकता था कि ये ट्रेन जो है आप मत चलाइए क्योंकि ये प्रॉब्लम हो सकता था, बट उन लोगों के बीच में कोऑर्डिनेशन था नहीं, तो ये प्रॉब्लम फेस किया। और प्रॉब्लम किसने फेस किया? कॉमन पीपल ने। यही होता है। Changes to the service of certain trains in the southern district were made only in a reactive rather than a proactive way. तो बोला जा रहा है कि ये जो सर्विसेज हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये जो है रिएक्टिव, रिएक्टिव का मतलब क्या है कि मान लीजिए कोई एक इंसिडेंट है, ठीक है, मान लीजिए कोई एक इंसिडेंट है, जैसे यहाँ पे इंसिडेंट क्या है, रेनफॉल है, मान लीजिए एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल हुआ है, अब होने के बाद अगर एक्शन लिया जा रहा है तो देन उसे हम लोग क्या कहेंगे, रिएक्टिव, कि वो उसके ऊपर जो है रिएक्ट कर रहा है। बट उसके पहले ही अगर इसको रोकने के लिए अगर एक्शन लिया जाता है उसे हम लोग क्या कहेंगे, प्रोएक्टिव कहेंगे, ठीक है। ये जो है डिफरेंस है बिटवीन रिएक्टिव एंड प्रोएक्टिव। तो यहाँ पे वही बोला जा रहा है कि changes to the services of certain trains in the southern district were made only in a reactive rather than proactive way. तो ऐसा है कि बारिश होने के बाद जो है उसके ऊपर काम किया गया, ना कि पहले से जो है उसके ऊपर जो है प्रिकॉशन लिया गया।
A more cohesive working arrangement, तो बोला जा रहा है कि अभी क्या जरूरत है, मोर कोहेसिव यानी कि सब लोग एक साथ मिलके एकजुट होकर जो है काम करें। Among the different agencies can have a mitigating effect, तो बोला जा रहा है कि अगर सब लोग अगर एक साथ मिलके एकजुट होकर अगर काम करें, उससे क्या है, जो प्रॉब्लम्स है उसको हम लोग कम कर सकते हैं। मिटिगेट करने का मतलब क्या है, टू लेसन समथिंग, ठीक है, लेसन या फिर कम करना, ठीक है, टू लेसन समथिंग या फिर कम करना। तो यही बोला जा रहा है कि हम लोगों का जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसका जो सिस्टम है उसको और जो है इंप्रूव करना चाहिए, एंड उसके साथ जो है बाकी जो डिपार्टमेंट्स हैं उसके साथ मिलकर काम करना चाहिए, ताकि जो कॉमन पीपल को जो प्रॉब्लम्स हो रहा है वो ना हो। तो यही खत्म होता है आज का सेकंड एडिटोरियल। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।